बारिस के मौसम में चाय के साथ गर्मा गर्म पकोड़े मिले तो मजा ही आ जाए आप सोचेंगे कि पकोड़े तो हम हमेशा खाते हैं इसमें ऐसी क्या खासियत है इसमें बहुत बड़ी खासियत है क्यूंकि ये पकोड़ा बना है मस्रूम से और वो भी इश्टप्ट करके यक करिए अगर आप इस पकौड़े को एक बार खा लिए तो आप इस पकौड़े को अपने घर पार्टी में जरूर बनाना चाहेंगे क्यूंकि इस पकोड़े का स्वाध ही गजब का है मस्रूम की सबचिया तो आपने बहुत बार खाई होंगी तो इस बार आप ये पकोड़ा ट्राई करें वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, सेयर, सबस्क्राइब और हमें फॉलो करना बिल्कुल न भूलें नमस्ति दोस्तों सबसे पहले आप सभी को हमारे तरफ से दिल से बहुत बहुत धन्यबाद आप सभी का हमें बहुत प्यार मिल रहा है तो चलिए अब पकोड़ा बनाना सुरू करते हैं मस्रूम पकोड़ा बनाने के लिए सबसे पहले मस्रूम को दो तिन पानी से अच्छी तरीके से धोलेंगे उसके बाद इसे इस तरीके से जो इसका उपर वाला लेयर होता है उसे हटा दें यह हलका सा बलैक होता है और दिखने में यह अच्छा भी नहीं लगता तो इस तरीके से जब नाइफ से आप मस्रूम को साफ करेंगे तो वो एक्दम क्लीन हो जाएगा और यह जो नीचे वाला इसका हिस्सा है इसमें से भी हलका सा कट कर लें तो इसी तरीके से हमें सारे मस्रूम साफ करने हैं कभी कभी ऐसा भी होता है कि मसरूम थोड़ा सा ज्यादा बलेक होता है तो इसके लिए उसे गुनबुने पानी में डाल दें और जरासा नमक डाल दें उसके बाद उसमें दो मिनट तक धोने के बाद उसे निकाल लें ऐसा करने से मसरूम साफ हो जाएगा और फिर उसके बाद जब उसका आप लेयर हटाएंगे तो वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा तो इस तरीके से सारे मस्रूम को क्लीन कर साफ पाने से एक बार और दोलें तो ये देखिए मस्रूम तैयार है तो चलिए अब हम इसे कट करना बताते हैं क्योंकि हमें इसमें श्टफ करना है तो श्टफिंग के लिए जो इसका डंठल है इसे हम निकाल देंगे तो इस तरीके से सारे मस्रूम के जो डंठल है उससे मस्रूम को अलग कर लें मसरूम बहुत सोफ्ट होते हैं तो इदने आराम से निकालिए जिस्सी की मसरूम तूटे ना तो अब देख सकते हैं कि हमने सारे मसरूम के डंठल को अलग कर लिए हैं तो चलिए अब हम इने साइड में कर देते हैं और स्टफिंग बना कर तैयार कर लेंगे स्टफिंग के लिए 100 ग्राम या 1500 ग्राम पनीर लें और उसे इस तरह से क्रस कर लें हाथों से अगर आप पनीर की जगा पर आलू डालना चाहते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है तो अब इस मस किये हुए पनीर में थोड़े से काली मिर्स पाउडर फोड़े सा काला नमक, आधी छोटी चमच डालेंगे अर्गैनो मसाला और इन सब को अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा करीपत तक क्रस किया हुआ आप देख सकते हैं किसे हातों से अच्छे से क्रस कर लिए हैं तो अब इन सब चीजों को अच्छे से मिला दें और इन्हें भी साइड में रख दें तो चलिए अब हम बैटर बना लेते हैं बैटर बनाने के लिए एक कटोरी बेसन लेंगे और बेसन में डालेंगे नमक नमक स्वात के अनुसा डालेगा ज्यादा नमक ना डालें और डाले इसमें दो पींच हींग जो बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा और इसी के साथ डाल देते हैं आधी चोटी चमच बाले मिर्च पाउडर और यहें लहसून अदरक और हरी मिर्च का पेश्ट जो हरी मिर्च में लाल वाली मिर्च क्योंकि आज एक आदसी है और एक आदसी के दिन हम ये मस्रूम पकोड़ा बना रहे हैं। अब इसमें लगवग एक कप पानी डालें और इसका अच्छा सा फैट कर बैटर बना लें। ध्यान रखें कि एक सच ज़्यादा पानी ना डालें। पहली बात कि हमें बैटर काढ़ा रखना है और दूसरी चीज कि अगर बैटर पतला हो गया तो फिर आपके पकोड़े परफेक्ट नहीं बनेंगे। तो यहां ध्यान रखें कि बैटर को अच्छे से 3-4 मिनिट तक फेटना है जिससे कि यह थोड़ा फ्लपी हो जाए। अभी यह थोड़ा से ज्यादा थिक लग रहा था तो हमने इसमें थोड़ा सा पानी और डाला है। और अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा बेकिंग सोडा या फिर मिठा सोडा भी आप डाल सकते हैं। और यह जो मिक्चर लिये थे उसे साथ में रख लेते हैं। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि मस्रूम में यह स्टफिंग कैसे भरें। तो आप अच्छे से देखिए ये जो कटोरी वाली मस्रूम है उसमें हम सारी श्टफिंग को ऐसे उंगली से दबा कर अच्छे से भर दे रहे हैं थोड़ा थोड़ा ना भरें इसे अच्छे तरीके से भरें इससे ये खाने में बहुत अच्छा लगता है तो इसी तरीके से हम एक-एक मसरूम को उठाते जाना है और इस्पून से उसके अंदर भर कर फिर उसे अपने उंगलियों से दबा देना है जिससे कि श्टफिंग अच्छे से उसमें सिट हो जाए आपने अब तक मसरूम की सबजी तो बना कर बहुत बर खाई होगी अगर आपने कभी पकोड़ा ट्राइ नहीं किया है तो आप एक बार जरू ट्राइ करें तो यह देखिए हमने सारे मसरूम की कटोरियों में स्टफिंग भर दिये हैं तो अब यह जो नीचे वाला उसका हिस्सा है उसे उसमें जोड़कर और यह जो टूथपिक होता है उसे हम फसा देते हैं आप इसे अच्छे से सिट हो जाएंगे तो एक एक करके हमें सारे मसरूम को इसी तरह से रेडी कर लेना है तो चलिए अब हम पकोड़ा बनाने के लिए इसे बैटर में लपेट देंगे टूथपिक का छोटा सा हिस्सा जो नीचे की तरफ निकला है उसे पकड़ कर हम अच्छे से बै पकोड़े को लपेटते हुए कढ़ाई में डाल देना है मसरूम पकोड़ा बनाते समय हमें सबसी खास स्थेहान यह रखना है कि जब आप इस पकोड़े को तलिए तो तो थोड़ा तेज गरम रखिए क्यूंकि मसरूम में अपना मुश्चर होता है और जब चोड़ने लग जिससे की जो पकोड़े का उपर वाला हिस्सा है वो भी जल्दी से सीख जाएगा तो इसी तरह से घुमाते हुए और अलटे पलटे हमें पकोड़े को गोल्डेन ब्राउन होने तक सेख लेना है फ्रेंड्स हमने अपनी चैनल पर बहुत ही टेस्टी और कुरकुरे की है जिसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं तो यह देखिए मस्रूम पकोड़ा बहुत ही टेस्टी बना है और आप इसका कलर देख सकते हैं तो इसे तलने में लगबग में 3-4 मिनेट लगे हैं और यह कुरकुरा पकोड़ा बनकर तयार हो गया है तो अब बस दो चीजों का ध्यान रखना है अब हो कि जब बैटर बनाए तो थोड़ा सा गाढ़ा बनाए और जब यह तेल में पकोड़े डाले तो तेल थोड़ा सा तेजगरम हो तो यह देखिए हमने सारे पकोड़े बना कर त्यार कर लिए हैं उमीद करते हैं फ्रेंज कि आपको हमारे यह कूरकूरे पकोड़े बहुत ही पसंदाय होंगे तो फिडियो को लाइक जरूर करें और एगर अगर आप हमारे चैनल पर पहले बार हैं तो हमें सबस्क्राइब कर वेल आइकन क्लिक कर दें और अगर आप एस्पूरे इंस्टागरम और खाल कूकिंग चलाते हैं तो उस पर भी हमें फॉलो करना ना भूलें तो चलिए हम पकोड़ों को सर्व करने के लिए बताते हैं तो सबसे पहले उसमें जो सीख है वो निकाल दें और इसे कट करके हम आपको दिखा रहे हैं कि ये पकोड़े अंदर से देखने पर पता ही नहीं चल रहा है कि ये पकोड तो चलिए खा कर दिखाते हैं कि ये कितना कुरकुरा बना है इसकी हवाज से तो आप समझ ही गए होंगे कि ये पकोड़ा जितना खाने में टेस्टी है उतना ही ये कुरकुरा है तो मिलते हैं नए वीडियो में एक और नए रेजपी के साथ तब देक के लिए टेक केर और बाइबगाई!